नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं FCS software stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम FCS software पर अगर हम बात करें तो दोस्तों इस स्टॉक में वापस जो थी गिरावट के बावजूद मार्केट जो रहा है पॉजिटिव आंकड़ों पर नजर आया, क्योंकि दोस्तों गिरावट भी आज के मार्केट पर नजर आई थी, पर जो क्लोजिंग रही वो एक अच्छी पॉजिटिव आंकड़ों पर नजर आई है। फिलहाल दोस्तों उतार चढ़ाव वापस जो देखने को मिल रही है तो उसके पीछे की रीज़न और कहानी क्या होने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों अभी टाइम कंपनी का जो फाइनेंशियल रिजल्ट क्वार्टर फोर का जो डेटा है वो कब तक आने वाला है और किस प्रकार की आउटलुक्स रह सकती है। प्राइस के रूप में अगर हम बात करें तो दोस्तों प्राइस आज की देखने को नजर आने वाली है चार रुपये पैंतीस पैसे। एक काफ़ी अच्छी पॉजिटिव प्राइस देखने को नजर आएगी, क्योंकि पिछले टाइम से इस स्टॉक पर जो गिरावट थी वो कहीं ना कहीं ज़्यादा हम लोग को भी देखने को नजर आई थी। जो लास्ट एक महीने की खासकर हम बात करें जो चार रुपये पचपन पैसे से इस स्टॉक में गिरावट बढ़कर तीन रुपये साठ पैसे तक भी नजर आई थी। पर अभी के लिए आंकड़ों में अगर बात की जाए सिंगल पाँच सेशन के ऊपर तो चार रुपये दस पैसे से इस स्टॉक में जंप बढ़कर साढ़े चार रुपये तक नजर आई। पर पिछले दो सेशन से अगर यहाँ पे देखा जाए तो आंकड़ों में दोस्तों उतार चढ़ाव नजर आए और फिर से गिरावट देखने को नजर आ रही है। तो फिलहाल अभी के टाइम जो गिरावट है वो किस लेवल नज़र आ सकती है और अभी के टाइम हम लोग को दोस्तों क्या डिसीजन लेना बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि उतार चढ़ाव भी देखने को नजर आए। बेसिक आज के इंट्राडे की ऑर्डर बुक की अगर बात की जाए या उनकी वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो वॉल्यूम है लगभग सैंतालीस लाख के आसपास देखने को नजर आएगी। और अभी के टाइम दोस्तों वैल्यू की अगर हम बात करें तो वैल्यू दोस्तों दो पॉइंट जीरो तीन करोड़ की नजर आई थी, तो काफ़ी अच्छी वैल्यू नजर आई है। पर अभी के टाइम बायर्स भी वापस देखने को नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम होल्डिंग पर हम बात करें तो दोस्तों होल्डिंग काफ़ी अच्छी नजर आ रही है, क्योंकि आज के इंट्राडे में तैंतालीस लाख इक्कीस हज़ार सात सौ बीस शेयर की आज के इंट्राडे की कारोबार शेयर का नजर आया, जिसमें होल्डिंग पर जो नजर आए हैं वो दोस्तों उन्नीस लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ उन्नीस शेयर आज के इंट्राडे में दोस्तों होल्डिंग पे नजर आए हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों शेयर होल्डर्स को इस चीज़ के लिए उम्मीद है कि कंपनी आगे चलकर एक अच्छा जो टारगेट है वो हम लोगों को दिला सकती है, साथ ही साथ जो एक अच्छी रैली जो है वो हम लोगों को देखने को मिल सकती है। पर अभी के टाइम कंपनी दोस्तों अगर देखा जाए तो पिछले वन ईयर की टॉप प्राइस हम लोग को आज पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस को नजर आई थी, जो छः रुपये पैंसठ पैसे देखने को मिली। पर अभी के टाइम दोस्तों मार्केट कैप की अगर हम खासकर बात करें तो सात सौ तैंतालीस करोड़ का मार्केट कैप हम लोगों को देखने को नजर आ रहा है। पर इसी बीच भारतीय बाजारों में फिर से एक बार गिरावट नजर आई है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस चीज़ का जो असर है वो भी आज काफ़ी ज़्यादा देखने को नजर आया है। और अभी के टाइम दोस्तों कंपनी में लगातार जो एडजस्ट पी जो देखने को नजर आ रही है तो वो कहीं ना कहीं काफ़ी हाई नज़र आ रही है, जो शॉर्ट टर्म और मिड टर्म वाले शेयर होल्डर्स के लिए एक समस्या खड़ी हो सकती है। क्योंकि अभी के टाइम कंपनी की जो स्टॉक्स भी थी वो भी काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही थी पिछले टाइम। टोटल अगर स्टॉक्स भी अभी के टाइम देखा जाए तो चार सौ अठहत्तर की जो स्टॉक्स भी है वो हम लोगों को देखने को नजर आई है, क्योंकि दोस्तों चार सौ अठहत्तर की स्टॉक्स भी होना वो भी एक अपने आप में काफ़ी बड़ी बात हो सकती है और एक शेयर होल्डर्स के लिए दोस्तों एक मिड टर्म के लिए दोस्तों एक नेगेटिविटी क्रिएट हो सकती है। पर अभी के टाइम दोस्तों कंपनी में अगर देखा जाए लगातार उतार चढ़ाव पर अगर हम बात करें तो वो कहीं ना कहीं दोस्तों कंपनी में एक ज़्यादा देखने को नजर आया है और लगातार इस स्टॉक का जो प्रदर्शन था वो भी काफ़ी ज़्यादा वीक नज़र आया है। तो अभी के टाइम दोस्तों मेरा तो पर्सनल सजेशन आप लोग को यही होने वाला है कि फिलहाल प्रॉफिट बुकिंग हम लोग को स्टार्ट कर देने चाहिए और अभी के टाइम कहीं ना कहीं इस स्टॉक से दूरी बनानी चाहिए, क्योंकि वर्तमान में कंपनी की सेल्स में भी गिरावट नजर आई है, आंकड़ों में वीकनेस नजर आई है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन और फिर से सेलेक्ट। फिलहाल दोस्तों अभी के टाइम बेसिक डेटा की अगर हम बात करें तो दोस्तों कंपनी अभी के टाइम अगर देखा जाए तो दोस्तों मार्केट का उतार चढ़ाव था वो तो मिला ही, पर अभी के टाइम मार्केट में अगर देखा जाए तो आज का मार्केट में दोस्तों बाइंग ऑर्डर काफ़ी अच्छा देखने को नजर आया है। तो अभी के टाइम बाइंग ऑर्डर भी देखने को नजर आएगी, पर अभी के टाइम दोस्तों कंपनी का दोस्तों पी रेशियो अभी के टाइम जो देखने को मिल रहा है, पीबी रेशियो जो अभी के टाइम काफ़ी देखने को हाई नजर आएगा, पर अभी के टाइम डेप्थ ऑफ इक्विटी पर अगर हम बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो वन की इक्विटी रहने वाली है। बुक वैल्यू दोस्तों अगर यहाँ पे देखा जाए तो ओनली छियानवे पैसे की नजर आ रही है, तो ये भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव बन सकती है। पर अभी के टाइम दोस्तों उतार चढ़ाव के बेसिक में अगर बात की जाए तो कंपनी की नेट वर्थ अगर देखी जाए तो उसमें दोस्तों हम लोगों को गिरावट नजर आ रही थी। गिरावट जो हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली इस लेवल पे देखा जाए तो तीन सौ बयालीस करोड़ की नजर आई, तीन सौ चार, दो सौ सत्तानवे, तीन सौ अड़तालीस और दो सौ उनसठ। तो इस लेवल पे तो हम लोग को बढ़ोतरी नजर आ सकती है। प्रॉफिट अगर देखा जाए फाइनेंशियल रिजल्ट्स का तो फाइनेंशियली रिजल्ट में अगर हम देखें तो दोस्तों वो कहीं ना कहीं दोस्तों जो गिरावट है इस स्टॉक की सेल्स में अगर देखा जाए तो वो बढ़ती हुई नजर आई, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में दोस्तों जो पिछले एक साल के अंतराल के अनुसार अगर बात की जाए तो एक सौ छियासठ करोड़ का नेट लॉस का सामना करना पड़ा था। इस बीच तेईस करोड़ का देखने को नजर आया जो बीस के अंदर। फिर अगला जो निकल के आएगा दोस्तों इक्कीस के अंदर तो वो बारह पॉइंट बत्तीस करोड़ का। फिर अगला जो निकल के आएगा ओनली पाँच लाख का। फिर लास्ट टाइम दोस्तों दो हज़ार तेईस के अंदर कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा सा इंक्रीज हुआ और आंकड़े पॉजिटिव रहे। पर क्वार्टरली प्रदर्शन में अगर देखा जाए तो दोस्तों कंपनी की क्वार्टरली जो प्रदर्शन रही तो उनमें एक बड़ी गिरावट नजर आई। पिछले दो क्वार्टर रिजल्ट नजर आए तो वो काफ़ी नेगेटिव नजर आए। खासकर बात की जाए रेवेन्यू की तो दोस्तों रेवेन्यू में कोई ज़्यादा खास उतार चढ़ाव देखने को मिला नहीं है। साल दर साल की अगर हम बात करें तो दोस्तों सालों के अनुसार कंपनी का जो रेवेन्यू है वो कहीं ना कहीं गिरता हुआ नजर आया। बयालीस पॉइंट पैंसठ करोड़ से गिरकर दोस्तों अभी टाइम साढ़े छत्तीस करोड़, फिर सैंतीस पॉइंट तेरह करोड़, तो ये कहीं ना कहीं एक उतार चढ़ाव ज़्यादा नजर आया है। फिलहाल दोस्तों आपकी इस स्टॉक के बारे में क्या राय होने वाली है कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। इन्वेस्टमेंट करने से पहले दोस्तों अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लेना और अपने डीप रिसर्च पर्सनल कर लेना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।